Hi everyone, welcome back to the channel. I hope you all are doing good. The topic that we are going to discuss today is major principles of ethics at workplace. सबसे पहला पॉइंट है नो डिस्क्रिमिनेशन। अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि कोई भी एम्प्लॉय हो उसको कभी भी आप डिस्क्रिमिनेट करोगे नहीं based on their caste, colour and religion. मतलब सारे एम्प्लॉयज़ को आपने इक्वली ट्रीट करना है, ये नहीं कि आप उनके बीच में भेदभाव कर रहे हो उनके रिलीजन्स को लेकर के, उनकी कास्ट को लेकर के, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। सेकंड पॉइंट कहा जा रहा है फेयर एंड ट्रांसपेरेंट पॉलिसीज़, यानी कि सभी एम्प्लॉयज़ के लिए एक जैसी पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट होंगी और बिल्कुल ट्रांसपेरेंट रहेंगी, कोई भी उसमें घपला नहीं किया जाएगा। ये नहीं कि किसी एम्प्लॉय के लिए कोई पॉलिसी तैयार हो रही है, दूसरी एम्प्लॉयज़ के लिए कोई और तरह की पॉलिसीज़ तैयार हो रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। Third point is safety provision. अब WORKPLACE पे एक एथिक जो एम्प्लॉयर्स को ध्यान में रखना होगा, that is to provide safety to their employees. Future में कुछ भी मिस हैपनिंग हो सकती है या फिर कई बार एम्प्लॉयज़ की जान पे बन आ सकती है, तो ऐसे में कंपनी अपनी तरफ से पल्ला झाड़ के नहीं बैठ सकती, उन्हें कुछ ना कुछ सेफ्टी प्रोविजंस जो हैं अपने एम्प्लॉयज़ के लिए बनाने ही पड़ेंगे। Fourth point is better working environment. अब यहाँ पे क्या कहा जाता है, company should provide better environment conditions. ठीक है कि अच्छे ऑफिस प्लेस हो तभी इंसान काम कर पाएगा, ऐसे नहीं ना कहीं भी आपने अपने एम्प्लॉय को बिठा दिया, ना प्रॉपर वेंटिलेशन है, एयर क्रॉस नहीं हो रही है, तो है तो वो ह्यूमन बीइंग ही ना, अगर उसको अच्छी कंडीशंस नहीं दोगे तो आपका काम भी वो इन रिटर्न अच्छे से नहीं दे पाएगा। और दूसरी बात, उसकी जो भी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, हेल्थ या है, वर्क इवैल्यूएशन है, इन सबको हमें कॉन्फिडेंशियल रखना है, क्योंकि एक एम्प्लॉय को अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ी हुई बातें सबको बताना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है और इस बात का कंपनी को भी ध्यान रखना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट इज़ ऑनेस्टी या कह लीजिए लॉयल्टी, इंटीग्रिटी, ये सब हमें बना के रखनी होगी अपने एम्प्लॉयज़ में, क्योंकि अगर हम कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, वही कंपनी अच्छा वर्क करती है जिसके एम्प्लॉयज़ हमेशा एकजुट होकर रहते हैं, हमेशा अपने काम के प्रति ईमानदार हैं और हमेशा अपना जो काम है उसे टाइम टू टाइम कंप्लीट करते हैं। ये तभी पॉसिबल होगा अगर उनकी जो फाउंडेशन है वो भी ऑनेस्ट होगी, यानी कि कंपनी के जो हमारे पास्ट रिकॉर्ड्स हैं वो भी अच्छे होने चाहिए, तभी उसमें आगे अच्छे एम्प्लॉयज़ जो हैं एम्प्लॉय होंगे। Last point is report to management. Employees should report to the management any actual or possible violation of code or an event, यानी कि एम्प्लॉयज़ अगर कुछ ऐसा देखते हैं अपनी कंपनी में ऐसा कुछ होते हुए कि जिससे कि उनकी जो कोड ऑफ एथिक्स है या कुछ ऐसे पॉलिसीज़ हैं जिनका खंडन हो रहा है, खंडन यानी कि उसको वायलेट किया जा रहा है, उसे फॉलो नहीं किया जा रहा है, तो ऐसे में उस एम्प्लॉय को रिपोर्ट करना चाहिए मैनेजमेंट को। क्यों करना चाहिए? क्योंकि हो सकता है उससे जो उनका बिजनेस है उसकी रेपुटेशन ख़राब हो, तो अगर बिजनेस की रेपुटेशन ख़राब होगी तो डेफिनेटली वो एम्प्लॉय के वर्क को इफ़ेक्ट करेगा और हो सकता है जो उसकी सैलरी है उसमें भी दिक्कत आए। तो इसीलिए कुछ मेजर से पॉइंट्स थे जो कि बहुत छोटे हैं, हमें जो ध्यान में रखने हैं at workplace while forming the ethics. So that's all for today. We will meet in our next video with another topic related to the ethics. Till then, take care, bye bye and thank you.